तो कहानी की शिरुवात में हम एलन नाम के एक आदमी को देखते हैं जो एक इंशोरंस ब्रोकर था और अपने कम्प्यूटर पर वीडियो गेम खेलने में लगा हुआ था तब ही उसकी पतनी मैरी उसी कॉल करके याद दिलाती है कि हमें घर देखने जाना है इस पर एलन तुर पहले उन्हें लिविंग रूम फिर किचन और आखरी में बेडरूम दिखाता है इसी दोरान बेडरूम की बालकेनी से देखने पर मैरी को एक पुरानी कार दिखाई देती है जिसके बारे में पूछने पर फ्रैंक कहता है कि उन लोगों के शिफ्ट होने से पहले मैं इस का परा कन्फ्यूज होता देख फ्रैंक को लगता है कि शायद वो लोग इस घर को नहीं खरी देंगे इसलिए फ्रैंक उनसे कहता है कि मैं आपको इस घर के एक सीक्रिट के बारे में बताता हूँ वो उनको बताने लगता है कि दर असल इस घर में एक ऐसी खासियत है चो दुनिया के किसी भी घर में नहीं है इतना कहता हुआ वो एलन और मेरी को घर के बेस्मेंट में जाने के लिए बने एक गड़े के पास ले जाता है जिसे देखकर मेरी कहती है कि क्या तुम हमें सीवर दिखाने लाए हूँ जिसके जवाब में फ्रैंक कहता है कि ये कोई सीवर नहीं है बलकि इस घर के बेस्मेंट में पहुचने का रास्ता है और इसके खासियत जानने के लिए आप दोनों को मेरे पीछे आना होगा ऐसा कहकर फ्रैंक उस गड़े के अंदर चला जाता है लेकिन मेरी वहाँ पर जाने से मना कर देती है जबकि एलन फ्रैंक के पीछे चला गया था लेकिन जब वो मेरी को अपने पीछे आता हुआ नहीं देखता है तो वो मेरी से वहाँ चलने की request करता है और मेरी को उसकी बात माननी पड़ती है उसी वक्त पता नहीं क्यों Frank मेरी से उस दर्वाजी को बंद करने को कहता है जिसके जरीए ये लोग अंदर दाखिल हुए थे वो कहता है कि ऐसा करने पर ही ये जगा अपना असली कमाल दिखा पाएगी जैसे ही ये लोग basement में entry करते हैं तो वहाँ वो देखते हैं पता नहीं कैसे वो basement की जगा इस घर के first floor पर पहुँच गए है ये चीज देखकर मेरी और एलन दोनों ही हैरान रह जाते हैं यानि कि basement का वो गड़ा किसी warm hole की तरह काम कर रहा था जिसने उन सभी को बहुत ही रहसमई तरह से उपर वाले floor में पहुचा दिया था यहां एलन नोटिस करता है कि ये सुबह का समय है जबकि वो लोग शाम के समय उस घर को देखने गए थे वही मैरी भी इस बात को लेकर काफी confused थी कि आखिर basement में जाने पर वो लोग उपर के floor में कैसे पहुच गए साथ ही उन्हें ये भी लग रहा था कि शायद वो लोग किसी दूसरे घर में आ गए हैं कि हम लोग पिछले शाम 8 बच के 15 मिनट पर यहां अंदर आये थे और इस समय सुभा के 8 बच कर 27 मिनट हो रहे हैं मतलब कि हम सभी अगली सुभा ठीक 12 घंटे के बाद 8 बच कर 15 मिनट पर बाहर निकले हैं और तब से अब तक 12 मिनट का समय बीच चुका है यहां एलन फ्रैंक से सवाल करता है कि टाइम ट्रेवल तो ठीक है लेकिन मुझे समझ में नहीं आया कि भला कोई भी इंसान नीचे बेस्मेंट में जाने पर उपर की फ्लोर में कैसे पहुँच जाता है इस पर फ्रैंक एलन की बात का सीधा जवाब ना दे कर बाते घुमात है कि इस घर में सिर्फ यहीं इंद खुबी नहीं है बलकि एक और जबरदस्त खुबी है वो आगे कहता है कि इस घर को खरीदने के लिए कई लोग तैयार खड़े है इसलिए आप लोग जल से जल फैसला करो कि इस घर को लेना है यह यह नहीं यह सारी चीजे बताकर फ्रैं जिसके बाद ये सीन कुछ दिन आगे शिफ्ट होता है और हम ये जान पाते हैं कि एलन और मेरी ने वो घर खरीद लिया जहां ये लोग तुरंट ही मूव कर गए इस घर में पहुचते ही एलन एक कैट को देखता है और उसे पैट के तरह अपने साथ रखने का फैसला करता है वहीं दूसरी तरफ मेरी को हम घर के अंदर उसी टाइम पोर्टल के पास देखते हैं जहां सारा समान ठीक से लग जाने के बाद एलन और मेरी इस नए घर को लेने की खुशी में इंजॉय वगरा करके सो जाते हैं अगले दिन एलन अपने बॉस जिराल्ड और उसकी गल्फ लेकिन एलन को कार का कुछ खास शौक नहीं था इसलिए वो जिराल्ड की बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता इसी बीच जिराल्ड की गल्फरेंड जैनी एलन से मेरी के बारे में पूछती है क्योंकि जब से वो लोग आए है तब से मेरी उन्हें कहीं नजर नहीं आई इसके जवाब में एलन कहता है कि मेरी घर के अंदर है और दूसरी साइड मेरी को हम उसी टाइम पोर्टल वाले बेस्मेंट से बाहर निकलते हुए देखते हैं जो दरसल पिछली रात ही उसके अंदर गई थी और अब जाकर वो बाहर निकली है मेरी बाहर आके सभी से ये कहती है कि मैं नहा रही थी जिसके बाद इन सभी को हम डिनर करते हुए देखते हैं जिस दोरान जैनी के जबरदस्ती करने पर जिराल अपना एक सीक्रेट सब के सामने शेयर करता है वो बताता है कि मैंने हाली में एक इलेक्ट्रोनिक पार्ट का ट् क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उनके सराज के बारे में किसी और को भी पता लगे। केहती है कि आओ हम दोनों साथ में बेस्मेंट में चलते हैं जिसके जवाब में एलन बोलता है कि मुझे कल आफिस जाना है इसलिए मैं सोने के लिए जा रहा हूँ। कहती है कि जिराले उसे अपने केविन में ँरंट बुलाया है इसलिए एलना जिराल के पास जाता है जहां पहुचते ही वह जिरालं spirखता है कि आ्खिर तुमने असिस्टंट से बेसिस पे मैं कभी भी तुम्हें जज नहीं करूँगा ये बाद जान का जिराल काफे खुश होता है इधर दूसरी तरफ बारा घंटे पूरे होते ही मैरी उस बेस्मेंट से बाहर निकलती है और फिर नहाने के बाद वो अपनी जवानी की फोटो देखने लगती है जिस दरा जिराल जैनी से अपनी और एलन की बातचीत के बारे में बताता है वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे एलन की पत्नी मेरे इस ट्रांस्प्लांट से कुछ खास इंप्रस नहीं हुई थी क्योंकि उसने ये बात जानने के बाद कोई भी रियक्शन नहीं दिया था इससे पूछती है कि क्या मुझे कोई फर्क आया है क्योंकि मैं तीन बार पोर्टल में गई जिसका ये मतलब कि मेरी उम्र 9 दिन कम हो चुकी होगी जिसके जवाब में एलन बातों को बिलकुल भी ना घुमाते हुए कहता है कि तुम मुझे पहले जैसे ही लग रही हो ये ब मुझे लगता है कि हमें इस पूर्टल को पूरी तरह से सील कर देना चाहिए यहां मैरी एलन की बाते सुनकर कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम अकेले रहने के कारण फाल्तू की कहानिया बनाने लग गए हुँ और इतना कहने के बाद वो वापिस से उसी पूर्टल म देते हुए अपने साथ शूटिंग प्रैक्टिस करने पर चलने के लिए उसको बोलता है जहां बंदूग में कुछ खराबी होने की वज़ा से शूट करते ही जिराल को एक जूर का जटका लगता है और वो नीचे गिर पड़ता है इसके बाद रेस्ट रूम में जिराल के चलाने की आवाज सुनकर एलन को उसकी थोड़ी चिंता होती है और जब दोनों कार में होते हैं तो जिराल एलन से बताता है कि उस बंदूग के जटके की वज़ा से मेरे ट्रांस्प्लांट में खुछ खराबी आ गई है जो बात सुनकर एलन उसको ट्रांस्प्लांट रिप वो एलन से कहता है कि यहां का उसका सारा काम वो संभाल ले साथ ही वो एलन को अपने घर की चाबी देता है और कहता है कि तुम इस चाबी को ले जाकर जैनी को दे देना ताकि अगर उसका मन करे तो इस बीच वो मेरे घर आकर रह सकती है यहां अपने बास की बात मानते हुए एलन जैनी को वो चाबी देने के लिए जाता है जिसे जब जिराल के बारे में पता लगता है तो उसे शक होता है कि जिराल किसी दूसरी लड़की के साथ कहीं बाहर गया होगा और क्यूंकि जैनी जिराल की गल्फरेंड है तो वो भी उसी की तरह किसी और के साथ रोमैंस कर सक यहां जैनी का इशारा एलन के तरफ था पर क्यूंकि एलन एक शादी शुदा आदमी था तो वो चुपचाफ वहां से जैनी की बातों को नजर अंदास करके चला जाता है। अच्छे से काम कर रहा है या नहीं। इसके बाद एलन जब घर पहुचता है तो वहां मैरी ने उसके लिए एक नोट छोड़ा था जिसमें लिखा हुआ था कि मैं तुमसे अब कल मिलूंगी। जिसका ये मतलब है कि इस टाइम पोर्टल के जरीए सच में उम्र कम की जा सकती है। इसके जरीए हम दोनों हमेशा जवान बने रहने के साथ साथ अमर भी हो सकते हैं। मैरी एलन से आगे कहती है कि तुम किसी से भी इस घर के राज के बारे में न बताना जिस बात पर एलन को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि मेरे पास करने के लिए इससे भी जरूरी काम है। पर दोनों पती पतनी में बहस होने लगती है। जिस दोरान जैसे ही एलन उस सेप की एक बाइट लेता है वैसी वो देखता है कि उसके अंदर चीटिया भरी हुई है। मेरी भी उपर से तो जवान हो जाए लेकिन अंदर से उसकी उम्र बढ़ती रहे जिसकी वज़ा से उसके अंदर भी ऐसी चीटिया निकले। यहां एलन ये बात मेरी से भी शेर करता है जो जैसे ही घर पहुशती है तो एक चाकू एलन को दिखाते वे बोलती है कि अगर तुम्हें अपनी सोच पर इतना यकीन है तो तुम मेरी स्किन को अभी इस चाकू से काट कर चेक कर लो। यहां एलन मेरी से पूशता है कि तुम फिर से जवान क्यों होना चाहती हो जिसके जवाब मेरी बोलती है कि मुझे जवान होकर अपना मॉडल बनने का सपना पूरा करना है जो मैं पहले नहीं कर पाई थी अब मैं इसे जरूर पूरा करूंगी और इतना कहकर मेरी सीधा उस जैनी के लिए एक पर्स ले लेता है दूसरी ओ डॉक्टर जिराड से बताता है कि तुम्हारा ओपरेशन सफल रहा लेकिन उसके इतना कहते ही अचानक से उस इलेक्ट्रोनिक ट्रांस्प्लांट में एक शॉर्ट सर्किट होता है जिससे डॉक्टर और जिराड दोनों ही हो रही है तो तुम उसे हमेशा के लिए सील कर दो इसके बाद एलन सीधा जैनी को जिराड की तरफ से गिफ्ट देने के लिए चला जाता है वहां वो जैनी को किसी और के साथ देखकर वापिस लौट जाता है दूसरी तरफ बीटते हुए समय के साथ मैरी का पागलपन बढ के वापिस आ चुका था जिसके साथ उसकी एक दूसरी गर्फरेंड भी थी जिससे वो जल्दी शादी भी कर लेता है लेकिन एक दिन जब जिराड की पतनी उसे उसी के एसिस्टेंट के साथ रोमैंस करते हुए पकड़ लेती है तो उनका तलाख हो जाता है और जब एक दि मॉडलिंग करने लग जाती है लेकिन एक दिन जब फोटो शूट के दौरान एक आदमी उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है तो वो मॉडलिंग करना छोड़ देती है लेकिन अब भी लगातार उस पोर्टल में वो जा रही थी इस वजह से उसका मानसिक संतुलन बिगड़ने लगता है और ना चाहते हुए भी एलन को उसे मेंटल हॉस्पिटल भेजना पड़ता है उसके जाते ही एलन उस पोर्टल को हमेशा के लिए सील कर देता है वहीं हॉस्पिटल में मैरी एक ग्लास के काच के जरिये अपनी नस काट कर सुसाइड करने की कोशिश क करती है जिस दोरान उसे पता चलता है कि सच में उस सेप की ही तरह वो भी अंदर से सड़ती जा रही थी जिसमें से चीटियां भी बाहर निकल रही थी मगर अब तक मैरी के लिए काफी देर हो चुकी थी इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है दोस्तों आपका दिल से शुक्रिया आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए